बिहार के तमाम ग्रामिर चिकिचको का डाक्टर बबलुक कुमार तिवारी के तरब से प्यार भरा नमस्कार दोस्तो बहुत बहुत धन्यवाद इसलिए कि आपने मेरा विडियो इससे पहले पूर जोर मेरा शमर्थन किया इसके लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तो यूटूब पे मेरा डाक्टर बबलुक कुमार तिवारी चैनल को लाइक एंड सस्क्राइब करें दोस्तो मैं आज बिहार के तमाम ग्रामिर चिकिचक को से आगरह करता हूँ की एक कहां एक छोटी सी कविता मुझे याद आ रही हरिवन्स रायवच्चन की लहरों से डर कर नौका पार नहीं होती कोशिस करने वालों की कभी हार नहीं होती नन्ही चीटी जब दाना लेकर चलती है चड़ती दिवालों पर सौ बार फिसलती है मन का साहस रंगों में हिम्मत भरता है चड़कर गिरना गिरकर चड़ना ना अखरता है महनत उसकी बेकार हर बार नहीं होती कोशिस करने वालों की कभी हार नहीं होती कोशिस करने वालों की कभी हार नहीं होती दोस्तो हम एक चीटी से बहुत अच्छी सिक्षा लेशकते हैं दोस्तो मैं बता दूँ आपको कि एक चीटी ही ऐसी है जिससे की हम यह जान और समझ पाएंगे कि जब चीटी पूरिज जुंड में जब चलती है तो वो अपने लाइन बाई लाइन एक कागरता और निस्चित टार्गेट को दिखाती है जिसमें यह परिचे देती है कि मैं अगर आप वो लाइन बाई लाइन चल रही हो तो आप एक बार कभी उंगली रख के देखिएगा वो नहीं रुकेगी कभी नहीं रुकती चीटी जीवन में कभी नहीं रुकती मैंने जो जाना है मैंने जो समझा है चीटी जब बील के अंदर होती है तभी रुकती है उससे पहले वो कभी नहीं रुकती है आप जब चलती हुई चीटी लाइन से जब चलती है तो आप एक बार उंगली उठा के देख लेना उंगली हटाने के बाद भी चीटी आपको ये बोलती है कि भाईया मैं रुकने वाली नहीं हूँ मैं चलती जाओंगी मैं चलती जाओंगी मैं चलती जाओंगी दोस्तो जब चीटी नहीं रुक सकती है तो मेरा ग्रामड चिकत्सक कैसे रुक सकता है आरे मैं ये अपने पूरे ग्रामड चिकत्सक बिहार से वान करता हूँ कि आप एक ताका परिचे दे और पूरे बिहार को एक जैसा ही पूरा बिहार बना दे इसी बिहार को बहुत पहले से बहुत लोगों का मैं क्या याद दिलाओं मैं हम सभी ग्रामड चिकत्सक एक हैं एक हैं एक हैं धन्यवाद